हेलो दोस्तों, मैं हिमांशु पांडे आपका अपने यूट्यूब चैनल Gyan star में एक बार फिर स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम लोग प्रैक्टिस सेट की सीरीज लेके चल रहे हैं क्लास टेंथ Board exam के लिए। उस सीरीज का सेकेंड वीडियो है, इसमें हम statistics के पार्ट मीन को देखेंगे, उससे जुड़े हुए Board exam में किस किस तरीके से क्वेश्चंस आते हैं उसका रिवीजन हम कर रहे हैं। दोस्तों, यहाँ पर अर्थमेटिक मीन के दो क्वेश्चंस लिखे हुए, कितने टाइप के क्वेश्चन होते हैं मैं भी वो भी आपको बताऊंगा इस वीडियो में। यहाँ पर ये आपका डाटा दिया हुआ, इस डाटा से हम टेबल बनाएंगे, उससे हम वैल्यू फाइंड करेंगे। टू टाइप्स के क्वेश्चंस हैं यहाँ पे, जिसमें फर्स्ट में आपको अर्थमेटिक मीन फाइंड करना है और सेकेंड में आपको मीन की वैल्यू दिया है और इस डाटा से पी की वैल्यू फाइंड करना हो। तो आशा करता हूँ क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। इसको सॉल्व करेंगे सबसे पहले हम एक टेबल तैयार करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर मैंने टेबल को प्रिपेयर कर लिया है। मैंने आपसे पहले ही बोला था फर्स्ट वीडियो में ही कि आपको जब तक फार्मूला नहीं याद होगा तब तक आप कुछ भी नहीं कर सकते। हम फार्मूले को देख के ही अपने टेबल को प्रिपेयर किए हैं। दोस्तों, जब हमने अर्थमेटिक मीन का फार्मूला देखा है, और एक बात और बता दूं, एग्जाम में यदि बोलता है कि किस मेथड से अर्थमेटिक मीन सॉल्व करना है, आप उसी मेथड का यूज कीजिएगा। यदि कोई मेथड नहीं लिखा हुआ है तो आप अपने सबसे मतलब जो सबसे अच्छा मेथड आपको लगे उसका यूज कर सकते हैं। दोस्तों, तो यहाँ पर मैंने अभी शॉर्टकट मेथड लेके चल रहा हूँ, मतलब डायरेक्ट मेथड लेके मैं चल रहा हूँ। इस मेथड का यूज करके हम मीन फाइंड कर रहे हैं। तो डायरेक्ट मेथड आप चाहो तो यहाँ पर स्टेप डिवीजन भी लगा सकते हो और इसी क्वेश्चंस को आप लोग ये एज्यूमिंग मीन मेथड से भी सॉल्व कर सकते हो। तो किसी तरीके से इस क्वेश्चंस को आप लोग सॉल्व करते हो उसमें आप निश्चिंत रहिएगा। ठीक है दोस्तों, जो आपको आसान लगे। तो यहाँ पर मैंने यूज़ किया है डायरेक्ट मेथड। डायरेक्ट मेथड में क्वेश्चन दोस्तों हम एक्स आई को टेबल में लिख लिए हैं, एफ आई को भी टेबल में लिख लिए हैं, और यहाँ पर एफ आई एक्स आई इसका मतलब होता है कि एफ आई का एक्स आई में मल्टीप्लाई करके यहाँ लिख दीजिए। तो अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं फोर में फाइव का, तो फाइव फोर ये होगा ट्वेंटी। यहाँ पर मैंने मल्टीप्लाई करके लिख लिया सिक्स टेन या सिक्सटी, ऐसे सबका मल्टीप्लिकेशन मैं यहाँ पर कर लिया। अब क्या करना है, हमने कल बताया सबमिशन का मतलब होता है ऐड। यहाँ पर मैं इन सबको ऐड करूँगा, सबको ऐड करने पर हमारा आएगा यहाँ पर थ्री सिक्सटी, और इन जब सबको ऐड करूँगा मैं तो ये आ जाएगा मेरा फोर्टी। इसी को जो आपका सिग्मा या सबमिशन एफ आई होता है ना, इसी को हम लोग एन भी बोलते हैं, ध्यान दीजिएगा। तो कहीं कहीं फार्मूले में एन लिखा रहता है, कहीं कहीं पर एफ आई लिखा हुआ है। अब बस क्या करना है, इस वैल्यू को यहाँ पर पुट कर देना है, आपका आंसर आ जाएगा। यहाँ submission F I X I की वैल्यू क्या है, ये है आपका थ्री सिक्सटी, और नीचे जो है एफ आई की वैल्यू क्या है, ये है फोर्टी। यदि इसको आप कट पिट करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा, देखिए जीरो से जीरो कट गया, और जब काटेंगे तो ये आंसर आ जाएगा आपका नाइन, तो नाइन ही आपका आंसर हो जाएगा। तो कितना आसान था आपका, बहुत ही आसान था आपका ये अर्थमेटिक मीन का क्वेश्चन। इसी तरीके से आपका सेकंड वाला क्वेश्चन देख सकते हैं। यहाँ पर तो अर्थमेटिक मीन की वैल्यू दिया हुआ है। सबसे पहले हम टेबल प्रिपेयर करते हैं।
दोस्तों यहाँ पर मैं इस दिए गए टेबल का डाटा का टेबल प्रिपेयर कर लिया। जब यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा सिक्स एट एटीन टेन, और जब ये मल्टीप्लाई करेंगे तब यहाँ टू का मल्टीप्लाई पी प्लस फाइव में होगा, तो टू का मल्टीप्लाई पी में होगा तो ये हो जाएगा टू पी, और जब टू का मल्टीप्लाई फाइव में होगा तो ये हो जाएगा टेन। इस तरीके से हम इस सबको ऐड कर लेंगे और इन सबको भी हम आपस में ऐड कर लेते हैं। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा कि मैंने फार्मूला भी लिख लिया, और जब इन सबको मैं ऐड करूँगा तो ध्यान दीजिएगा मैं नंबर में नंबर को ऐड करूँगा, तो जब इसको इन सबको और टेन को ऐड करूँगा तो ये हो जाएगा फिफ्टी टू। दोस्तों ध्यान दीजिएगा फिफ्टी टू, और जब मैं टू पी को कहीं नहीं ऐड करूँगा तो टू पी ऐसे हो जाएगा two P plus fifty two. बच्चे ही गलती करते हैं। और जब इन सबको हम ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा आपका इलेवन। हम पहले बता चुके हैं कि इसको हम लोग एन भी बोल सकते हैं। इस वैल्यू को यहाँ पुट करते हैं। एक बार ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर अर्थमेटिक मीन की वैल्यू दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, सिक्स दिया हुआ, सिक्स रख लेंगे। एफ आई एक्स आई की वैल्यू दिया हुआ है, क्या है एफ आई एक्स आई की वैल्यू हमने सॉल्व किया है, ये आया है two P plus fifty two. और जब एफ आई की वैल्यू हम निकालेंगे तो ये अब मिला है हमको इलेवन। ये सब आपको जब दो तीन question सॉल्व कर लोगे ना तो आपको मिल जाएगा, हम आपको question सेंड कर देंगे। इसके बाद जब हम क्या इसको सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करने में क्या है, इलेवन का मल्टीप्लाई सिक्स में होगा तो ये हो जाएगा आपका सिक्सटी सिक्स, और ये हो जाएगा two P plus fifty two. जब फिफ्टी टू को इधर भेज देंगे तो सब्ट्रैक्शन हो जाएगा, sixty six minus fifty two ये हो जाएगा टू पी। जब ये आपका सब्ट्रैक्ट कर लोगे तो ये हो जाएगा fourteen, fourteen equal to two P. इस तरीके से हम लिख सकते हैं पी इक्वल टू सेवन आपका आंसर आ जाएगा आसानी से। ये मैंने छोटा सा question लिया है, एग्जाम में इसके जो डाटा है वो बहुत बड़े बड़े भी आ सकते हैं। तो प्रोसेस यही होगा, मल्टीप्लाई और सब्ट्रैक्शन करने आपको आना चाहिए। अगर इतना आता है तो आप आसानी से question को सॉल्व कर लेते हो। आओ हम लोग एक और question देखते हैं जो इसी पर आता है, उसको किस तरीके से सॉल्व करते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपका थर्ड question से इन तीनों question में कुछ ना कुछ डिफरेंस, उसको ध्यान से देखिएगा। दोस्तों यहाँ पर सिर्फ आपको अर्थमेटिक मीन निकालना था, यहाँ पर आपको p की वैल्यू निकालना था, अर्थमेटिक मीन दिया हुआ था। यहाँ पर भी आपको p की वैल्यू फाइंड करना है, अर्थमेटिक मीन दिया है, बट यहाँ पर ध्यान दीजिएगा यहाँ पर p किसमें है या फिर इसमें यक्स किसमें है। यहाँ मैं यक्स लिखा हूँ पर p लिखा हूँ, आप यहाँ पर भी यक्स कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मैंने यहाँ पर क्या कर लिया, एक्स कर लिया, ठीक है, यक्स है ये, इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। अब तो यहाँ पर जो यक्स है ये फ्रीक्वेंसी में है, और यहाँ पर जो पी था मतलब अननोन, अननोन वैल्यू था वो किसमें था, एक्स आई में था। तो इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर जो तीन टाइप के question हो गए, यहाँ पर यहाँ पर जो आपका अननोन वैल्यू था वो एक्स आई में है, और यहाँ पर जो अननोन वैल्यू है आपका एफ आई में है। कोई दिक्कत नहीं, सॉल्व ऐसे करना, मैं आपको पहले टेबल बना के दिखा देता हूँ।
टेबल एफ एक्स आई का हो गया, फिर यहाँ पर लिखेंगे हम लोग एफ आई और लास्ट में यहाँ लिख देंगे F I into X I. इस तरीके से हम टेबल प्रिपेयर कर लेते हैं और टेबल में इस डाटा को फिल कर लेते हैं। जैसे पहला फिल डाटा क्या है आपका, थ्री है तो थ्री हो जाएगा, फाइव है, सेवन है, नाइन है, इसके बाद थर्टीन है। थ्री के नीचे कौन है, सिक्स है तो सिक्स यहाँ हो जाएगा, एट यहाँ हो जाएगा, फिफ्टीन यहाँ पर आपका एक्स हो जाएगा, ये आपका एट हो जाएगा, कहीं कुछ भूल गया क्या, थ्री सिक्स। इस तरीके से मैंने टेबल प्रिपेयर कर लिया। अब इसको मल्टीप्लाई करके यहाँ पर लिख लीजिए, जैसे यहाँ पर एट्टीन हो गया, यहाँ पर आपका, यहाँ पर मैंने सबका मल्टीप्लाई कर लिया। नाइन का मल्टीप्लाई एक्स में होगा तो नाइन एक्स होगा, ध्यान दीजिएगा। और जब इस तरीके से हम जब सबको ऐड करेंगे ना तो आपका पी वाला और ये जो यक्स वाला ये अलग हो जाएगा। बाकी सबको हम आपस में ऐड करेंगे इसको छोड़ करके। जब इस सबको ऐड करेंगे आपस में तो ये आ जाएगा three hundred three, three hundred three. और जब ये नाइन एक्स आपका अलग बचा है ना तो नाइन एक्स करके अलग करेंगे। ऐसा नहीं कि नाइन को ऐड कर लीजिएगा, नाइन को ऐड नहीं करते हैं, नाइन एक्स आपका अलग हो जाएगा, ठीक है चीज़ें। और जब इन सबको ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा, ध्यान दीजिएगा, ये आ जाएगा आपका यक्स को छोड़ करके सबको ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा फोर्टी वन और यक्स है तो यक्स आपका यहाँ पे हो जाएगा। इसका समय हो गया, इसका समय हो गया, कुछ नहीं, फार्मूले में पुट कर देना है, आपका आंसर आ जाएगा। अगर वैल्यू की बात करें तो मीन की वैल्यू दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, सेवन पॉइंट फाइव दिया हुआ है। एफ आई एक्स आई की वैल्यू आई है हमारा, ये है three hundred three plus nine x और एफ आई इसका सम जो है, मैं बताऊँ सबमिशन दिखाता है, ये सम की वैल्यू है आपका क्या, फोर्टी वन प्लस एक्स। अब कुछ नहीं करना, बस इसका इधर मल्टीप्लाई कर लेना है। तो मल्टीप्लाई होगा सेवन पॉइंट फाइव का मल्टीप्लाई फोर्टी वन में होगा, तो मैं इसको लिख सकता हूँ seven point five forty one plus x और यहाँ हो जाएगा three hundred three plus nine x. जब इसका इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये हो जाएगा three hundred seven point five और जब यहाँ पे आ जाएगा तो ये हो जाएगा सेवन पॉइंट फाइव एक्स, ये हो जाएगा three hundred three plus nine x, x x वालों को एक तरफ ले जाएंगे तो ये हो जाएगा nine x minus seven point five x. ये अपनी जगह पे इसको उधर ले गए हैं। अब जो बड़े वाले के पास छोटे वाले को ले जाया जाता है, तो अब थ्री हंड्रेड सेवन अपने जगह पे है और ये जब इसके पास जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस में थ्री हंड्रेड थ्री। सब्ट्रैक्ट करने पर क्या हो जाएगा, देखिए सब्ट्रैक्ट करने पे हो जाएगा वन पॉइंट फाइव यक्स और ये हो जाएगा आपका फोर पॉइंट फाइव। जब हम डिवाइड करेंगे फोर पॉइंट फाइव में वन पॉइंट फाइव से तो ये आंसर आ जाएगा आपका थ्री, यानी यक्स की जो वैल्यू है ये आ गया आपका थ्री। आशा करता हूँ कि ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। तो इस तरीके से थर्ड टाइप का question से हमने आपको थ्री टाइप्स के क्वेश्चंस यहाँ पे करा दिए हैं मीन के डायरेक्ट मेथड से। इन सारे क्वेश्चंस को हम लोग अब एज्यूम मेथड से भी सॉल्व करेंगे और स्टेप डिवीजन मेथड से भी सॉल्व करेंगे, क्योंकि आपके एग्जाम में तीनों तरीके से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। डायरेक्ट मेथड पर बेस्ड मैं कुछ यहाँ पर question दे दे रहा हूँ, आप उसको प्रैक्टिस कर लीजिएगा। यहाँ पर मैंने बता दिया और इस पर बेस्ड मैंने प्रैक्टिस question भी दे दिया। आशा करता हूँ इस क्वेश्चन को सॉल्व करके आप कमेंट बॉक्स में कमेंट भी करेंगे आपका कितना आंसर आया हुआ है। आगे चलते हम लोग एज्यूम मेथड भी देख लेते हैं, इसी में किस तरीके से एज्यूम मेथड को सॉल्व करते हैं। दोस्तों आपके सामने मैंने नेक्स्ट क्वेश्चन लिया है जिसमें मैंने आप एज्यूम मीन मेथड का यूज़ किया है। तो इस एज्यूम मीन मेथड का यूज़ करके इस क्वेश्चन को किस तरीके से सॉल्व करते हैं, यूज मेथड नहीं है, यूज इसका जो सीखना है वो आपको आइडिया सीखना है किस तरीके से सॉल्व करना है। तो चलिए यहाँ पर इस देखते हैं डाटा कितना है, one two three four five, five data आपका रेडी है। यहाँ पर फाइव डाटा जब होता है तो यहाँ पर हम आसानी से टू इधर से निकाल के टू इधर से निकाल के सेवेंटी टू को मीन मान लेते हैं। लेकिन जब डाटा इवन नंबर में हो, जैसे one two three four five एक और सिक्स हो, तब मीन किसको मानते हैं, इस क्वेश्चन में हम लोग सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग अपने क्वेश्चंस को। पहले टेबल प्रिपेयर करते हैं, फिर क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व करेंगे। दोस्तों मैंने आपके सामने इस दिए गए टेबल डाटा का टेबल प्रिपेयर कर लिया है, वैल्यू फिल कर लिए। वेट ऑफ वेट को हम लोग हमेशा एक्स आई मानते हैं, कोई जरूरी नहीं नंबर जो भी तो नंबर होते हैं ना, नंबर वाले को हम लोग फ्रिक्वेंसी मानते हैं। फ्रिक्वेंसी का मतलब ये तो यही होता है कितनी बार कोई चीज़ आया है तो फ्रिक्वेंसी होगा, ठीक है। फ्रिक्वेंसी को हम नंबर मान लेते हैं और जो वेट है उसको हमने एक्स आई मान लिया। आप भी ऐसे करेंगे एग्जाम में यदि ऐसे आता है तब समझिएगा एक्स आई किसको मानना है और एफ आई किसको मानना है। अब दोस्तों सबसे बड़ी बात यह कि एज्यूम मेथड में किसी एक की वैल्यू को ए मानते हैं, ए मानते हैं, ए खुद से हम लोग एज्यूम कर लेते हैं। अब ए क्या है, ए वो मीन वैल्यू है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर one two three four five, five data दिए हुए हैं, तो हम दो ऊपर से निकालिए और दो नीचे से निकालिए, बीच में क्या बचा सेवेंटी टू। तो सेवेंटी टू को ही हम लोग क्या मान लेते हैं, मीन मान लेते हैं, ठीक है। बट यहाँ पर आपको पूरे टेबल में क्या निकालना है, मीन वैल्यू निकालना है। तो हम अपने से मान लिए हैं मीन, एज्यूम्ड मीन मान लिए सेवेंटी टू। मीन वैल्यू कितनी होगी इस पूरे टेबल की, उसको हम लोग फाइंड करना है मीन वेट। मेरी बात समझ रहे हैं ना आप। मीन हम खुद से एज्यूम कर लेंगे इस टेबल में सेवेंटी टू। कैसे? यहाँ पर टू ऊपर टू नीचे छोड़ दिए तो बीच में बचा सेवेंटी टू। अब आपके मन में आ रहा होगा सर मान लीजिए कि ये सिक्स डाटा दे दिया, तब one two three four five six, तब में बीच में किसको मानेंगे, तब दिक्कत हो जाएगा हमको। तो दोस्तों ध्यान दीजिए, यहाँ पर ऐसा कोई फिक्स वैल्यू नहीं है जिसे आप बीच को ही मीन मान, एज्यूम मीन माने। अब सेवेंटी टू को हटा करके सेवेंटी को भी ए मान सकते हैं, आपका आंसर इतना ही आएगा आपका। यदि मान लीजिए सम में है one two three four five six sum में है, तो थ्री ऊपर गया थ्री नीचे गया, किसको मान लें, तो आप जो थ्री ऊपर वाले उसमें से भी मान सकते हैं और नीचे वाले जो थ्री है इसमें से भी आप किसी एक को एज्यूम मान सकते हैं। इसको मान करके आप आसानी से ए फाइंड कर सकते हो। तो आशा करते हैं दोस्तों आपको ये वाला चीज़ समझ में आया होगा। यहाँ पर मैं इसको ए माना हुआ हूँ, ठीक है, इसको मैं क्या माना हूँ, ए माना हूँ। आप चाहो तो सेवेंटी को भी ए मानो, मैं अभी सेवेंटी और को भी सॉल्व करके दिखा दूंगा आपको दोस्तों। चलिए अब आगे आते हैं। यहाँ पर चूंकि हम आपसे पहले बोले थे फार्मूला याद होना चाहिए, फार्मूला एज्यूम मीन मेथड का ये होता है, ठीक है दोस्तों। एज्यूम मीन मेथड के फार्मूले में हमको ए पता होना चाहिए, तो ए मैंने फाइंड कर लिया। एफ आई डी आई, यहाँ पर डी आई है, डी आई क्या होता है, डी आई कैसे निकलता है, डी आई को जो हम एक्स आई में से सेवेंटी टू को निकालते हैं तब डी आई निकलता है। डी आई मतलब क्या, डी आई मतलब यहाँ पर अगर हम वन रख दें तो डी वन हो जाएगा, फिर डी टू हो जाएगा, डी थ्री हो जाएगा। तो अगर हम पहले वाले की बात करें सिक्सटी सेवन और फोर, तो इसी का यहाँ निकलेगा डी आई। पहले वाले के जब डी आई निकलेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका एक्स आई की वैल्यू क्या है sixty seven, sixty seven minus seventy two, और जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये आ जाएगा आपका माइनस फाइव। सेम ऐसे ही यहाँ पर आएंगे तो ये हो जाएगा सेवेंटी माइनस सेवेंटी टू, तो ये हो जाएगा क्या आपका माइनस टू। इस तरीके से आप सबको निकाल सकते हो डायरेक्ट। सेवेंटी टू में से सेवेंटी टू जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। सेम ऐसे ही आप जब सेवेंटी थ्री में से सेवेंटी टू को निकालोगे तब क्या हो जाएगा, ये वन हो जाएगा, और यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका थ्री हो जाएगा। इस तरीके से आप सबको निकाल सकते हैं। आपको बार बार ये लिखने की आवश्यकता नहीं दी, आप अपने मन में कर लेते हो तो इस टेबल में सिर्फ यही लिखा जा सकता है। अब क्या करना, एफ आई डी आई मतलब कि पहले एफ आई एक्स आई हुआ करता था, अब यहाँ पर एक बढ़ गया एफ आई डी आई हो गया एक्स आई की जगह पे। अब इस फोर का मल्टीप्लाई इस माइनस फाइव में होगा तो ये हो जाएगा आपका माइनस ट्वेंटी। ऐसे सबका मल्टीप्लाई कर लेंगे हम लोग। दोस्तों यदि अगर आप स्टैटिक्स में टेबल प्रिपेयर कर लेते तो question सॉल्व समझिए आपका। इस तरह मैंने मल्टीप्लाई करके टेबल प्रिपेयर कर लिया, इसको सबको ऐड करूंगा तो मेरा आ जाएगा माइनस ट्वेंटी वन, और यहाँ जब सबको ऐड करूंगा तो ये आ जाएगा आपका ट्वेल्व। इस वैल्यू को यहाँ पुट कर लेते हैं। मीन की वैल्यू निकालना है आपको, तो मीन इक्वल टू एज्यूम की वैल्यू मैंने दिया हुआ है सेवेंटी टू, और एफ आई डी आई सम का वैल्यू मैंने यहाँ पास आया है माइनस ट्वेंटी वन। अपन एफ आई की वैल्यू क्या है आपका, ये है आपका ट्वेल्व।
इस तरीके से मैंने लिख लिया। और जब मैं इसको सॉल्व करूँगा तो एक्स मीन की वैल्यू आ जाएगी आपका, ध्यान दीजिएगा सेवेंटी टू माइनस कटा देंगे तो ये हो जाएगा आपका, थ्री से कटाएंगे तो सेवन बाई फोर। और जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा मीन, इस, इसको हम मीन भी लिख सकते हैं, मीन इज इक्वल टू क्या हो जाएगा two eighty eight minus seven by four. इसको मैं जब कटा पिटा के लिखूंगा तो ये आ जाएगा आपका two eighty one upon four. और कट करूंगा तो इस सीधे आपका मीन का जो आंसर आ जाएगा ये आ जाएगा seventy point two five kilogram. इस तरीके से आपका इस पूरे टेबल का मीन निकाला जा सकता है। एक एज्यूम करते हैं मीन और एक को हम फाइंड करके निकालना रहता है। इस तरीके से हमने question सॉल्व किया, आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। इसको मैंने यहाँ पर क्वेश्चन को 72 को मीन माना है, अगर 70 को भी मीन मानेंगे फिर भी आंसर यही आएगा, उसको भी मैं आपको सॉल्व करके बगल में दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पर मैं इसी क्वेश्चंस को सॉल्व किया हूँ, बट मैंने एज्यूम की वैल्यू चेंज कर दी है। यहाँ पर मैंने एज्यूम मीन की वैल्यू 72 माना था, ठीक है, और यहाँ पर मैंने क्या माना है 70 मानकर भी सॉल्व किया। आप लोग देख सकते हो टेबल मैंने वैसे ही प्रिपेयर किया है, कैलकुलेशन मैंने वैसे ही किया है, सॉल्व करने पर आंसर आपका उतना ही आया है। तो आप एज्यूम को लेकर के डिस्टर्ब मत होइएगा। यदि आपका इवन टर्म है ये तो आप किसी को भी ए मान करके सॉल्व करते हैं, ऑड है तो कोशिश कीजिएगा बीच वाले को ही माने। वैसे हम किसी को लेकर के question सॉल्व कर सकते हो, उसमें थोड़ा भी डाउट नहीं होना चाहिए आपको। यदि कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं इस, इस पर भी बेस्ट प्रैक्टिस सेट दे रहा हूँ, या फिर आप इस सारे क्वेश्चंस को एज्यूम मीन मेथड और डायरेक्ट मेथड से भी सॉल्व कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कोशिश करेंगे कि आपको शॉर्टकट मेथड या फिर जो आपका ये कोर होता है बस उसको बता करके ये स्टैटिक्स का रिवीजन हम खत्म करेंगे मात्र तीन वीडियो में। इससे जुड़े हुए सारे क्वेश्चंस Board exam में जो भी आए हुए हैं वो भी मैं आपको करा दूंगा। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कराना भूलिए, क्योंकि बहुत मेहनत लगता है वीडियो बनाने में और बहुत समय जाता है। आप ही के लिए वीडियो बनाते हैं, आप वीडियो को रिवीजन कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर करना न भूलें। मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।